महाअष्टमी की आप सभी दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। जय माता दी। ज्योतिष शास्त्र में अगर आपको बार बार बिजनेस में नुकसान हो रहा है या फिर शत्रु विरोधी ज़्यादा परेशान कर रहे हैं, तब ऐसे में माँ भगवती दुर्गा को आप अगर कुछ खास प्रयोग करें, उनको कुछ खास प्रयोग से मनाएँ, तो आपके जीवन की समस्त परेशानियाँ समाप्त हो जाती है। आज हम आपको तीन प्रयोग बताएँगे और तीनों ही प्रयोग आप कर सकते हैं या कोई एक प्रयोग भी कर लें तो ठीक है। सुबह सवेरे नित्य कर्मों से निवृत्त होकर माँ को प्रणाम करें और माँ को एक पान का बीड़ा अर्पित करें। अब ये पान का बीड़ा कैसे बनाएँगे? देखिए, आपको चाहिए होगा एक पान का पत्ता, सिर्फ डंठल हटाइए पान के पत्ते का, बाकी कुछ मत तोड़िएगा। अब इस पत्ते को धोकर साफ कर लें, दो लौंग, दो इलायची और बतासा रखिए और इसके अलावे इस पे कुछ भी आपको नहीं रखना और इसी को मोड़ कर आप बीड़ा के तरह बना लें और माता रानी को अर्पित कर दें। वैसे अगर आपके घर में केसर है तो आप डाल सकते हैं। इसके बाद माँ को अपनी परेशानियाँ, समस्या उनको कहिए और अपनी समस्याओं को आपको बोलना है कि माँ आपका ही सब कुछ है और आपको ही सब सौंप रहा हूँ या रही हूँ। इससे क्या होगा, माँ के ऊपर जब आप अपनी तमाम परेशानियों को सौंप देते हैं तो कहीं ना कहीं माँ आपका जो हेल्प है, जो आपका जो बिजनेस में परेशानी है, जो घाटा हो रहा है या किसी तरह की कोई समस्या है, उससे आपको बाहर निकाल ही लेती हैं। तो जो उचित हो वही उनसे प्रार्थना कीजिएगा, अनुचित चीज़ें या किसी के बुरा के लिए कभी मत कीजिएगा, ये अच्छा नहीं है। हमेशा पवित्र मन से अपनी भलाई की बात सोचें और माँ से कहें तो वो ज़रूर आपकी पूरी होगी। अब दूसरा प्रयोग देखिए, Navratri में वैसे महाअष्टमी, महानवमी और विजयादशमी ये तीन दिन है। इन तीनों दिन में से किसी भी दिन आपको चाहिए होगा कपूर। कपूर तो आपके घर में होगा, इसके साथ ही लौंग और एक पान का पत्ता। पान के पत्ते एक थाल ले लें, थाल के ऊपर एक पान का पत्ता रखें, उस पर कपूर रखें और दो लौंग रख दें। अब इसको जलाकर माता की आरती करें और जो थाल रखिएगा उसमें दो चार दाने चावल के भी साइड में रख लीजिएगा। तो इसी से आप आरती कीजिए, शाम के वक्त कीजिएगा, आपके जीवन के हर बाधाएँ कट जाएँगे। घोर से घोर परेशानी, अगर जीवन में बहुत संकट हो, जीवन कट नहीं रहा हो, दुख समाप्त नहीं हो पा रहा हो, तो ये प्रयोग आप करके देखें, आपको राहत मिलेगी।
अगर जीवन में सुख सौभाग्य की प्राप्ति में कमी है या फिर आपका शुक्र गड़बड़ है तो एक छोटा सा काम करें, एक थाल ले लें। थाल के ऊपर गुलाब की पंखुड़ी रखिए। अब गुलाब की पंखुड़ी के के ऊपर आप कपूर डालकर जलाइए। आप चाहें तो लौंग भी इसमें डाल सकते हैं, नहीं चाहें तो कोई दिक्कत नहीं है, लौंग यहाँ पर ऑप्शनल है। तो कपूर डालकर गुलाब की पंखुड़ी पर जलाइए और माता रानी की आरती कीजिए तो आपके जीवन की जो भी परेशानियां होंगी, शुक्र से संबंधित जो समस्याएं होंगी, जो सुख वाला पार्ट है वो आपका बेहतर होगा और मुश्किलें कम होगी, खत्म हो जाएगी। तो गुलाब की पंखुड़ी पर जब आप ये प्रयोग कर लेते हैं तो आपके जीवन में एक बार फिर से खुशियां लौट आती है, क्योंकि ये एक तरह से तांत्रिक क्रिया है, लेकिन इसके फल आपको तुरंत मिलेंगे हाथों हाथ। और जो भी प्रयोग करें, माता रानी को आप अपनी जो समस्या है, जो मनोकामना है, वो बोलकर बोलिए, मन में मत बोलिए, क्योंकि मन में तो अच्छी और बुरी दोनों ही भावना आती है। जो भी कहना है बोल बोल कर कहिए, फिर देखिए कैसे माँ की कृपा आप पर बरसती है। हर हर महादेव। धन्यवाद।